एक दिन मौसी गौतमी सिद्धार्थ को समझा करके कहने लगी, बेटा तुम शिकार खेलने क्यों नहीं जाते हो? शिकार खेलना यानी कि जो शिकार भूमि होती है वो ही युद्ध भूमि की अभ्यास क्षेत्र होती है, तुम्हें शिकार खेलने जाना चाहिए। धम्मबंधु एकदम से सिद्धार्थ पूछते हैं, माँ युद्ध क्यों करना चाहिए, शिकार क्यों खेलनी चाहिए? मौसी समझा करके कहती है, बेटा युद्ध भूमि ही शिकार भूमि यानी कि शिकार भूमि ही युद्ध भूमि का अभ्यास क्षेत्र है। अगर व्यक्ति युद्ध नहीं करेगा तो राष्ट्र का संरक्षण कैसे होगा? सिद्धार्थ कहने लगे, माँ परंपरागत एक दूसरे से प्रेम करने से भी तो राष्ट्र का संरक्षण हो सकता है। माँ कहने लगी, बेटा लड़ना ही क्षत्रिय का धर्म होता है। तभी सिद्धार्थ कहने लगे, माँ एक आदमी को दूसरे आदमी का मारना आदमी का धर्म कैसे हो सकता है? धम्मबंधु आज प्रजापति गौतमी चक्कर में पड़ जाती हैं और सोचने लगती हैं, ऐसी तर्क तो सिर्फ एक सन्यासी ही कर सकता है। धम्मबंधु आज सिद्धार्थ मौसी के कहने पर कभी कभी शिकार खेलने के लिए चले जाते तो कभी भी मृगों या हिरणों का वध नहीं करते थे, खरगोशों का वध नहीं करते थे। सिद्धार्थ एक छाया देख करके, अच्छा सा वृक्ष देख करके उसके नीचे बैठ जाते थे और ध्यान लगाने लगाने लगते थे। धम्मबंधु आज सिद्धार्थ एक शीतल छाया में, एक वृक्ष की छाया में बैठे हुए हैं, ध्यान लगा रहे हैं। जैसे ही सिद्धार्थ ने आंख बंद की, सिद्धार्थ को एक आवाज आई। जैसे ही सिद्धार्थ ने आंखें खोली तो देखा कि सामने एक बाण से घायल हंस पड़ा हुआ है। सिद्धार्थ ने उस हंस को उठाया, उसका बाण निकाला और मन ही मन में विचार करने लगे।
क्या विचार करते हैं सिद्धार्थ? इस पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ा, इस पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ा, किस निर्दयी ने तीर मारा। मीठी मीठी तालियों के साथ चलेंगे।
ने किसका क्या बिगाड़ा, किस निर्दयी ने इसको तीर मारा।
इस पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ा, हाँ बिगाड़ा, किस निर्दयी ने तीर ये मारा।
किस पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ा, हाँ बिगाड़ा, किस निर्दयी ने इसको।
आज सिद्धार्थ मन ही मन विचार करते हैं कि इस पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ दिया है जो इस नन्ही सी जान को किसने तीर मार दिया। घायल हंस को देख लिया गोदी उठा, घायल हंस को देख लिया गोदी उठा। पक्षी सोचे ये भगवान हमारा, हाँ हमारा,
किस पक्षी ने इसको तीर मारा, किस पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ा, हाँ बिगाड़ा, किस निर्दयी ने इसको तीर मारा।
पहले पट्टी बांधी फिर पानी दिया,
पहले पट्टी करी उसको पानी दिया,
पहले पट्टी बांधी फिर पानी दिया,
पानी दिया, पानी दिया, देखो पानी दिया, उसने लाड़ किया।
पहले पट्टी बांधी फिर पानी।
दिया।
वो पहले पट्टी करी उसकी मरहम करी,
फिर उस पे हाथ दुलाया,
हाँ लड़ाया, उसने प्यारा सा लाड़ लड़ाया, उसने प्यारा सा लाड़ लड़ाया, हाँ लड़ाया, किसी निर्दयी ने देखो तीर मारा।
उस पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ा,
हाँ बिगाड़ा, किसी निर्दयी ने देखो तीर मारा। उसे पक्षी ने किसका क्या बिगाड़ा, हाँ बिगाड़ा, किसी निर्दयी ने क्यों तीर मारा।
सिद्धार्थ मन ही मन विचार करने लगते हैं, ऐसा होगा वो कौन जिसके दिल में ना दया,
ऐसा है वो कौन जिसके दया ना क्षमा,
ऐसा होगा वो कौन जिसके दिल में ना दया,
ऐसा है वो कौन जिसके दिल में ना दया।
जिसने पक्षी को जिसने पक्षी को घायल कर डाला, कर डाला।